सो गुड इवनिंग फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से RMS LIVE LEARNING में और मैं हूं रमेश सिंह। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Instagram की और जानेंगे Instagram के hidden words feature के बारे में। hidden words feature का क्या यूज़ है, कैसे आप इसे अपने अकॉर्डिंग customise करके use कर सकते हैं, अगर आप नहीं जानते हैं तो इस वीडियो में आप सीख जाएंगे। और फ्रेंड्स, Instagram पर hidden words एक ऐसा कमाल का और यूजफुल फीचर है जिसकी हेल्प से आप उल्टे सीधे कमेंट्स या फिर मैसेजेस को कंट्रोल कर सकते हैं, उन पर फिल्टर लगा सकते हैं। इसलिए आपको hidden words feature के बारे में पता होना ही चाहिए और अगर आप नहीं जानते तो इस वीडियो को end तक ध्यान से ज़रूर देखना। तो चलिए फ्रेंड्स, अब और ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों Instagram के hidden words feature का use karne के लिए सबसे पहले आपको Instagram ओपन करके बॉटम राइट कॉर्नर में अपने प्रोफाइल आइकन पर क्लिक करना है और प्रोफाइल पेज में टॉप राइट कॉर्नर में थ्री लाइंस पर क्लिक करके सेटिंग्स ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद Instagram की सभी अलग-अलग सेटिंग्स आपके सामने आ जाएंगी। तो गाइज यहाँ पर आपको प्राइवेसी ऑप्शन पर क्लिक करना है और प्राइवेसी सेटिंग्स में इंटरेक्शन सेक्शन में आपके सामने hidden words feature आ जाएगा। तो गाइज इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे नेक्स्ट इंटरफेस में hidden words feature के सभी अलग-अलग ऑप्शंस आपके सामने आ जाएंगे। तो गाइज चलिए वन बाय वन करके इनके बारे में जानते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर दो सेक्शंस दिए गए हैं, जिनमें पहला सेक्शन है ऑफेंसिव वर्ड्स एंड फ्रेजेस। इसमें हाइड कमेंट्स के इस ऑप्शन को अगर आप इनेबल कर देंगे तो इसके बाद आपकी Instagram पोस्ट, रील्स या फिर लाइव पर सभी ऑफेंसिव कमेंट्स हाइड हो जाएंगे। ऐसे कमेंट्स जो Instagram के अकॉर्डिंग ऑफेंसिव होंगे वो सभी कमेंट्स पब्लिकली हाइड हो जाएंगे और आपकी पोस्ट के अलग से सेक्शन में ऐड हो जाएंगे जिन्हें कोई भी नहीं देख सकता है। लेकिन दोस्तों ऐसे कुछ वर्ड्स या फ्रेजेस जो Instagram के अकॉर्डिंग ऑफेंसिव हो सकते हैं लेकिन आपके अकॉर्डिंग नहीं, तो उन्हें भी Instagram हाइड कर सकता है। ऐसे में आप यहाँ पर एडवांस्ड कमेंट फिल्टरिंग के इस ऑप्शन को इनेबल कर देंगे तो ऐसे सभी एडिशनल कमेंट्स जिनमें Instagram के अकॉर्डिंग ऑफेंसिव वर्ड्स या फ्रेजेस हो सकते हैं वो भी हाइड तो हो जाएंगे, लेकिन आप उन्हें इंडिविजुअली रिव्यू कर सकते हैं और अनहाइड भी कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर नेक्स्ट ऑप्शन दिया गया है हाइड मैसेज रिक्वेस्ट। इस ऑप्शन को अगर आप इनेबल कर देंगे तो Instagram डीएम्स में मिलने वाले सभी ऑफेंसिव मैसेज पर फिल्टर लग जाएगा और वो आपको डायरेक्ट रिसीव नहीं होंगे और ना ही उनकी नोटिफिकेशन आपको मिलेगी। हालांकि आप ऐसे ऑफेंसिव वर्ड्स या फ्रेजेस वाले मैसेजेस की मैसेज रिक्वेस्ट को देख सकते हैं और उन्हें रिव्यू कर सकते हैं और अगर कुछ गलत मैसेज नहीं है तो आप उन्हें अप्रूव भी कर सकते हैं। इसके लिए आपको Instagram ओपन करके राइट साइड को स्वाइप करना है और डीएम सेक्शन में आना है। यहाँ पर टॉप राइट कॉर्नर में रिक्वेस्ट ऑप्शन पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे इस तरह से आपके सामने सभी मैसेज रिक्वेस्ट आ जाएंगे जिन्हें आप बॉटम साइड में डिलीट ऑल ऑप्शन पर क्लिक करके डिलीट कर सकते हैं या फिर ओपन करके मैनुअली अप्रूव भी कर सकते हैं।
इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर नेक्स्ट सेक्शन दिया गया है कस्टम वर्ड्स एंड फ्रेजेस। इसमें manage custom words and phrases option पर क्लिक करके आप अपने अकॉर्डिंग ऑफेंसिव वर्ड्स और फ्रेजेस की एक लिस्ट क्रिएट कर सकते हैं। ऐसे सभी उल्टे सीधे वर्ड्स या फिर गाली गलौच वाले वर्ड्स जिन्हें आप अपनी पोस्ट के कमेंट्स में नहीं देखना चाहते हैं, मैसेज में रिसीव नहीं करना चाहते हैं, उन्हें यहाँ पर आप ऐड कर सकते हैं। आपके अकॉर्डिंग जो भी इनअप्रोप्रिएट कंटेंट है या फिर गाली गलौच वाले वर्ड्स है उन्हें आप यहाँ पर इस तरह से टाइप करके और उसके सामने ऐड ऑप्शन पर क्लिक करके इजीली ऐड कर सकते हैं और ऑफेंसिव वर्ड्स की एक लिस्ट क्रिएट कर सकते हैं। आपके अकॉर्डिंग जितने भी ऑफेंसिव वर्ड्स हैं उन्हें आपको इस तरह से यहाँ पर ऐड कर देना है। ऐड करने के बाद आपकी Instagram पोस्ट में अगर कोई यूज़र कमेंट करता है या फिर आपको कोई मैसेज भेजता है और उस कमेंट या मैसेज में इस लिस्ट में अवेलेबल कोई भी वर्ड होता है तो वो मैसेज या फिर कमेंट ऑटोमेटिकली हाइड हो जाएगा। लेकिन अपनी ऑफेंसिव वर्ड्स की लिस्ट को एक्टिवेट करने के लिए यहाँ पर आपको हाइड कमेंट्स के इस ऑप्शन को ऑन करना होगा, जिसके बाद आपकी लिस्ट में अवेलेबल कोई भी वर्ड किसी कमेंट या किसी मैसेज में हुआ तो वो ऑटोमेटिकली हाइड हो जाएंगे। इसके साथ ही सिमिलर मिस स्पेलिंग वाले वर्ड्स जिनमें आपकी लिस्ट के अकॉर्डिंग थोड़ा बहुत स्पेलिंग मिस्टेक हो वो भी ऑटोमेटिकली कमेंट और मैसेज में हाइड हो जाएंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर लास्ट ऑप्शन दिया गया है हाइड मैसेज रिक्वेस्ट। इस ऑप्शन को अगर आप इनेबल कर देंगे तो इसके बाद कोई भी यूज़र आपको कोई मैसेज भेजता है और उस मैसेज में आपकी लिस्ट में अवेलेबल कोई वर्ड हुआ तो वो मैसेज ऑटोमेटिकली हाइड तो हो ही जाएगा, लेकिन वो हिडन रिक्वेस्ट फोल्डर में मूव हो जाएगा, जिसे आप रिक्वेस्ट फोल्डर से भी डिलीट कर सकते हैं या फिर मैनुअली अप्रूव भी कर सकते हैं। तो आज की इस video में बस इतना ही दोस्तों। I hope आपको Instagram के hidden words feature के बारे में पूरी जानकारी मिल गई होगी। फिर भी अगर आपको कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में अपना कमेंट दे सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, मिलता हूं आपको नेक्स्ट video में किसी न्यू टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।